नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। army ki tyari करने वाले मेरे सभी युवा भाइयों को जय हिंद जय भारत। आर्मी सामान्य ज्ञान के 3000 महत्वपूर्ण प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, आर्मी सामान्य ज्ञान के 3000 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज नंबर 7 आज पढ़ने जा रहे हैं। ये वो प्रश्न है जो आर्मी के एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं। आर्मी के जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उनमें से उठाए हुए क्वेश्चन है सभी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का सेशन बहुत ही खास होने वाला है, तो फटाफट वीडियो को शेयर कर दीजिए। सेशन स्टार्ट करते हैं। सेशन में पहला क्वेश्चन हमारा है, अशोक चक्र प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन थी? क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि अशोक चक्र प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन थी? ऑप्शन आपके हैं मीरा कुमार, नीरजा भनोट, विजय लक्ष्मी पंडित, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा option number B. Option B आपका सही होगा, नीरजा भनोट। अशोक चक्र प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन थी? नीरजा भनोट थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि अशोक चक्र शांति के समय में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए कि शांति के समय में वीरता के अंदर दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है, तो आपका आंसर क्या होगा? अशोक चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि अशोक चक्र की स्थापना, मतलब अशोक चक्र की शुरुआत कब हुई थी? 4 जनवरी उन्नीस सौ बावन ईस्वी से इसकी शुरुआत हुई थी। कब से? 4 जनवरी उन्नीस सौ बावन ईस्वी से शुरू हुआ था ये पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि सर्वोच्च वीरता का पुरस्कार कौन सा है? पहले भी मैंने क्लास में पढ़ाया था कि सर्वोच्च वीरता का पुरस्कार कौन सा है? परमवीर चक्र है। कौन सा है? परमवीर चक्र। लेकिन शांति के समय वीरता के अंदर दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? अशोक चक्र। और सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? परमवीर चक्र। अब बात यह आती है कि परमवीर चक्र की स्थापना कब हुई थी? 26 जनवरी 1950 ईस्वी को परमवीर चक्र की स्थापना हुई थी। इसका मतलब ये हुआ कि 26 जनवरी 1950 ईस्वी से परमवीर चक्र देना स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि परमवीर चक्र प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? मेजर सोमनाथ शर्मा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि परमवीर चक्र प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? मेजर सोमनाथ शर्मा। एग्जाम में कई बार रिपीटेड हो चुका है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? आपके ऑप्शन है अमेजन घाटी, मासिनराम, चेरापूंजी, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा option number B, Mawsynram. Mawsynram कहां पर है? मेघालय राज्य के अंदर है। मेघालय कहां पर? भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि गारो और खासी पहाड़ियां कहां स्थित हैं? गारो और खासी पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, गारो और खासी पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? मेघालय में स्थित है। कहां पर? मेघालय में स्थित है। इन पहाड़ियों का जो नाम है, यहां जनजाति रहती है गारो और खासी, इनके नाम पर इसका नाम क्या पड़ा था? गारो व खासी पहाड़ियां। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने ये पूछा जाता है कि गारो खासी पहाड़ियां किस पर्वत श्रृंखला में स्थित हैं? तो आंसर क्या होगा? हिमालय पर्वत श्रृंखला में स्थित हैं। किस पर्वत श्रृंखला में? हिमालय पर्वत श्रृंखला के अंदर स्थित हैं। मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग।
आर्मी के एग्जाम में राजधानियां भी पूछी जाती हैं, तो सभी राजधानियां याद कर लें अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? ऑप्शन आपके हैं एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप। तो राइट आंसर होगा option B Africa. Option B Africa आपका राइट आंसर होगा। विश्व का जो दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है वो कौन सा है? अफ्रीका है। अब अफ्रीका से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे। इससे पहले हम थोड़ी सी नजर महाद्वीप पर डाल लेते हैं। दूसरा महाद्वीप, सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा हो गया? अफ्रीका हो गया। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाए कि विश्व में कुल महाद्वीपों की संख्या कितनी है, तो संख्या कितनी है? सात है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया। क्वेश्चन पूछा हुआ है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, तो एशिया है। दो नंबर पर कौन सा है? अफ्रीका है। और सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। तो ये थे महाद्वीप से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महाद्वीप से संबंधित है। एकमात्र ऐसा महाद्वीप कौन सा है जिस पर कोई भी निवास नहीं करता है? कौन सा महाद्वीप है? अंटार्कटिका महाद्वीप। अंटार्कटिका महाद्वीप एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिस पर कोई भी निवास नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब डिस्कशन करते हैं अफ्रीका महाद्वीप से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन ये बनता है कि अफ्रीका महाद्वीप का उपनाम क्या है? क्वेश्चन क्या बनेगा कि अफ्रीका महाद्वीप का उपनाम क्या है? तो इसे क्या कहते हैं? आधुनिक मानव की जन्मस्थली और अंध महाद्वीप कहते हैं। अंध महाद्वीप क्यों कहते हैं? क्योंकि आर्थिक रूप से, शैक्षणिक रूप से, सभी रूप से पिछड़ा हुआ महाद्वीप है, इसलिए इस महाद्वीप को अंध महाद्वीप कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अफ्रीका महाद्वीप से क्या बनता है कि अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिणतम बिंदु को क्या कहा जाता है? केप ऑफ गुड होप। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिण, दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? केप ऑफ गुड होप, या किस नाम से जानते हैं दक्षिणतम बिंदु को? Cape of Good Hope. Next question देखते हैं, अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो कौन सा देश है? अल्जीरिया, क्षेत्रफल की दृष्टि से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफ्रीका महाद्वीप से क्या बनता है? अफ्रीका महाद्वीप एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिसमें भूमध्य रेखा, मकर रेखा व कर्क रेखा तीनों रेखा गुजरती हैं। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि ऐसा एकमात्र कौन सा महाद्वीप है जिसमें भूमध्य रेखा, मकर रेखा व कर्क रेखा तीनों अक्षांश रेखाएं गुजरती हैं? तो आपका आंसर क्या होगा? अफ्रीका महाद्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एकमात्र ऐसा महाद्वीप जो चारों गोलार्ध में स्थित है, अफ्रीका। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि एकमात्र ऐसा महाद्वीप कौन सा है जो चारों गोलार्धों में स्थित है? उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध, पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध। तो ये चारों गोलार्धों में स्थित है कौन सा महाद्वीप? अफ्रीका महाद्वीप।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है? अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, माउंट किलिमंजारो। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट किलिमंजारो। अब आप कमेंट करके मुझे ये बता दो कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। कमेंट जरूर करोगे। क्वेश्चन मैंने ये पूछा है कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन अफ्रीका महाद्वीप से क्या बनता है कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी। और नोट करके ये भी नोट कर लेना कि नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। क्वेश्चन अगर आपसे ये पूछा जाए कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी। अगर क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है कि विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो कौन सी होगी? नील नदी ही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन अफ्रीका महाद्वीप का क्या बनता है कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? कौन सी झील है? विक्टोरिया झील है। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन उठता होगा कि विक्टोरिया झील किस देश में है? तो मैं आपको बता दूं कि तीन देश हैं, उन तीनों देश की सीमा के ऊपर स्थित है। कौन सी झील? विक्टोरिया झील। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है कौन सी? विक्टोरिया झील। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि विक्टोरिया झील विश्व की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि विश्व की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो आंसर क्या होगा? विक्टोरिया झील। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन उठेगा कि विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, एक नंबर पर कौन सी है? तो आंसर क्या होगा? सुपीरियर झील। और सुपीरियर झील भी कनाडा और यूएसए की सीमा के ऊपर है। किन दो देशों की सीमा पर है? कनाडा और यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, भारत के पड़ोसी देशों की संख्या कितनी है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, भारत के पड़ोसी देशों की संख्या कितनी है? तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी सात है। कितनी संख्या है? सात संख्या है। अब पड़ोसी देशों से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। सात कौन-कौन से देश हैं? आपको क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा भारत का पड़ोसी देश नहीं है? तो आपको ये सातों नाम याद रखने जरूरी हैं। इनकी मैं ट्रिक आपको बता देता हूं। बचपन में बीए, जो भारत के पड़ोसी देश हैं उनकी ट्रक, ट्रिक क्या है? बचपन में बीए। बचपन में बीए से कैसे कैसे बनेगा? ब से बांग्लादेश, च से चीन, प से पाकिस्तान, न से नेपाल, मे से म्यांमार, बी से भूटान और ए से अफगानिस्तान। तो सातों देश याद रख लेना। ट्रिक क्या है? बचपन में बी ए, बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान। ये सात देश हैं जो हमारे देश की सीमा के साथ लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि भारत के कुल कितने राज्य हैं जो पड़ोसी देशों से सीमा बनाते हैं? तो कितने राज्य हैं? सत्रह राज्य हैं जो भारत के पड़ोसी देश हैं, इनसे सीमा बनाते हैं। ये जो सात देश आपको दिखाई दे रहे हैं, इनके साथ भारत के सत्रह राज्य ऐसे हैं जो इनके साथ सीमा बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। कितनी है? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन अब ये पूछा जाता पूछा जाता है कि भारत के जो पड़ोसी देश हैं वो है सात, लेकिन सबसे ज्यादा सीमा किस देश के साथ लगती है? बांग्लादेश के साथ। किस देश के साथ लगती है? बांग्लादेश के साथ। बांग्लादेश के साथ कितनी सीमा लगती है? चार हजार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर। कितनी लगती है? चार हजार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर सीमा बांग्लादेश के साथ लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि भारत के पड़ोसी देशों में किस देश के साथ सबसे कम सीमा लगती है? तो किस देश के साथ लगती है? अफगानिस्तान के साथ। अफगानिस्तान के साथ कितनी सीमा लगती है? 106 किलोमीटर। कितनी? 106 किलोमीटर। सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन को नोट कर लेना और वीडियो को फटाफट शेयर कर दो। वीडियो के नीचे शेयर का बटन होगा, शेयर के बटन को दबाओ और आपके व्हाट्स व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम सभी जगह शेयर कर दो, क्योंकि बहुत ही अच्छा सेशन है ये। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब हुई? क्वेश्चन क्या पूछा गया है? सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब हुई? बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन आपके हैं उन्नीस सौ उनचालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर। तो राइट आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ पैंसठ, ऑप्शन सी आपका सही होगा। बीएसएफ की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी। बीएसएफ का मुख्यालय कहां पर है? नई दिल्ली में है। कहां पर है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि बीएसएफ की फुल फॉर्म क्या है? तो border security force. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहां स्थित है? क्वेश्चन क्या पूछा गया है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहां स्थित है? ऑप्शन आपके हैं असम, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए असम। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहां स्थित है? असम के अंदर है। अब ये देखते हैं कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित और क्या-क्या फैक्ट हैं। एक फैक्ट है कि ये एक सींग के गिंडे के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि एक सींग वाले गेंडे के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? तो आपका आंसर क्या होगा? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, जो कहां पर है? असम के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में काफी बार रिपीटेड हो चुका है। भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? क्वेश्चन क्या पूछा गया है? भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? ऑप्शन आपके हैं इंदिरा हाइट्स, इंदिरा कोल, इंदिरा पॉइंट या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन बी आपका सही होगा, इंदिरा कोल। राइट आंसर क्या होगा? Option B Indira Col. Indira Col Bharat का सबसे उत्तरी बिंदु है। अब आपके दिमाग में यह क्वेश्चन उठेगा कि इंदिरा कोल कहां पर है? इंदिरा कोल अगर उत्तरी बिंदु है तो दक्षिणी बिंदु कौन सा है, पूर्वी बिंदु कौन सा है और पश्चिमी बिंदु कौन सा है? तो सभी क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे।
पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में ये है कि भारत का सबसे उत्तरी बिंदु जो इंदिरा कोल है ये कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन आपका सही होगा जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में सही है, जम्मू कश्मीर में स्थित है। कौन सा पॉइंट है? इंदिरा कोल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके दिमाग में ये बनता है कि दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट। ये कहां पर स्थित है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। कौन सा point? Indira point. Next question है कि पश्चिमी बिंदु, भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है? तो सरक्रीक, और सरक्रीक कहां है? गुजरात के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्वी बिंदु कौन सा है? किबिथू। किबिथू कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश में। तो मैंने आपको सारे करवा दिए कि उत्तरी बिंदु कौन सा था? इंदिरा कोल। दक्षिणी बिंदु कौन सा था? इंदिरा पॉइंट। अगर मैं बात करूं पश्चिमी बिंदु कौन सा था? सरक्रीक गुजरात। और पूर्वी बिंदु कौन सा था? किबिथू। ये कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दस कुमार चरित्रम पुस्तक के लेखक कौन है? क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आर्मी के एग्जाम में पुस्तकों के लेखक भी पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन बहुत बार आता है, एक क्वेश्चन तो आना ही आना है। तो आपसे पूछा गया कि दस कुमार चरितम पुस्तक के लेखक कौन है? ये पुस्तक थी जिसमें दस राजकुमारों के चरित्र के बारे में लिखा गया था। लेखक कौन है इसके? ऑप्शन ए है Dandi, B Vishnu Sharma, C Kalidas, D इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए दंडी। दंडी ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? दस कुमार चरितम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूर्योस्त, सूर्योस्त का देश किस देश को कहा जाता है? अच्छा क्वेश्चन है कि सूर्योस्त का देश किस देश को कहा जाता है, कि किस देश का नाम है सूर्योस्त का देश, किस देश को कहा जाता है? ऑप्शन आपके हैं ब्रिटेन, जापान, नॉर्वे, कनाडा। तो राइट आंसर होगा ब्रिटेन। कौन सा है? Britain, United Kingdom, UK. Option A आपका सही होगा। अब देखते हैं ब्रिटेन से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आर्मी के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। सूर्योस्त का देश को इंग्लिश में कहते हैं लैंड ऑफ सेटिंग सन। तो एग्जाम में यह भी पूछा गया है कि लैंड ऑफ सेटिंग सन किस देश को कहा जाता है, तो ऑप्शन आपका क्या सही होगा? ब्रिटेन सही होगा। अब एग्जाम में पूछा जाता है कि ब्रिटेन की राजधानी, जो इंपॉर्टेंट देश हैं, मुख्य मुख्य देश हैं, उनकी राजधानियां आर्मी के एग्जाम में पूछी जाती है। तो ब्रिटेन की राजधानी क्या है? लंदन। और ब्रिटेन की मुद्रा का नाम क्या है? Pound sterling. मुद्रा का नाम क्या है? Pound sterling. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतरिक्ष का शहर किस शहर को कहा जाता है? क्वेश्चन अच्छा है कि जो शहरों के उपनाम है वो भी आर्मी के एग्जाम में पूछे जाते हैं। अंतरिक्ष का शहर किस शहर को कहा जाता है? ऑप्शन आपके हैं कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, बेंगलोर। तो राइट आंसर क्या होगा? Option D Bangalore. तो ये था सेशन, बहुत ही अच्छा सेशन था, इसमें काफी सारे क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं।
अब मैं आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि आर्मी भर्ती की संपूर्ण तैयारी इस चैनल पर आपको आर्मी भर्ती की संपूर्ण तैयारी करवाई जाएगी और ऐसी तैयारी करवाई जाएगी कि आप आर्मी के एग्जाम में बिल्कुल भी एक परसेंट भी आपके रहने के चांस नहीं है, अगर आप अच्छी तरीके से नोट्स बनाते हो और उनको रिवीजन करते हो। और एक इन्फॉर्मेशन और दे दूं कि आर्मी के नोट्स अगर आप प्राप्त करना चाहते हो तो ये मेरे व्हाट्सएप नंबर है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो और आर्मी के नोट्स प्राप्त कर सकते हो। अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है, घंटी का निशान है, इस घंटी के निशान को ज़रूर दबा लें, जिससे जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। सेशन कैसा लगा, क्लास कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताओगे। सेशन को शेयर करोगे अपने सभी आर्मी की तैयारी करने वाले दोस्तों के साथ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।